अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखिये तो आप वो वीडियो भी देख लेजिए उसमें हमने कुछ अगर आपने अभी तक कॉन्ट स्टेडी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजी बल आइकन को प्रेस कीजी ताकि आपको टाइमनी नोटिफिकेशन्स मिलती रहे चले स्टार्ट करते है विच फेमस गारडन अफ कश्मीर वस बिल्ट बाइज जहांगीर फॉर इस बलावड वाइफ नूर जहां कौन सा गारडन एमपरर जहांगीर ने अपनी बीवी नूर जहां के लिए बनवाया था The answer to this question is शालिमर गारडन शालिमर गारडन को हम कुछ और नामों से भी जानते है इन नामों से भी हम शालिमर गारडन को पुकारते है यह बाग जो है यह बनाया था मुगल एमपरर जहांगीर ने अपनी बाइफ नूर जहां के लिए in 1619 Okay, moving forward शाय हमदान श्राइन वस कंस्ट्रक्टेट बाइ सुल्तान सिकंदर इन दे मेमरी ओफ जो शाय हमदान श्राइन है वो बनवाई थी सुल्तान सिकंदर ने किसकी याद में The answer is मीर सहीद अली हमदानी जो मौस्क है ये बनाई थी सुल्तान सिकंदर ने 1395 से ये में Islamic preacher मीर सहीद अली हमदानी की याद में मीर सहीद अली हमदानी को माना जाता है कश्मीर में इसलाम फहलानी के लिए after बलबल शाह सबसे पहले कश्मीर में इसलाम की शुरुआत की थी बलबल शाहने और उसके बाद मीर सहीद अली हमदानी आये थे Okay Who is regarded as the father of modern India Modern India Father of modern India किसको कहा जाता है The answer is Raja Ram Mohan Roy Raja Ram Mohan Roy को Father of modern India कहते है क्योंकि उन्होंने बहुत सारे reforms लाए थे Reforms मतलब होते Chains Recognizable Chains लाए थे In Social, Educational and Political Reforms Okay Political Fields में Social Fields में Education Fields में उन्होंने बहुत सारे reforms लाए थे इसलिए उनका नाम रखा गया था या उनको कहते है Father of modern India Okay Next question Shimla Agreement was signed on Shimla Agreement कब sign हुआ था ये sign हुआ था 2nd July 1972 में Okay This agreement जो Shimla Agreement है ये Shimla में Sign हुआ था Between India and Pakistan Signed by Prime Minister Miss Indra Gandhi और Pakistan के President Zulfikar Ali Bhutto Okay ये Shimla में Sign हुआ था Agreement On 2nd July 1972 या मरो उसके बाद इस स्लोगन को Officially Indian National Congress ने लांच किया था 9th August 1942 में Okay Moving forward इसका जो नाम था इसका नाम साइमन Commission नहीं था इसका नाम था Indian Statuary Commission Okay बट इसके जो Chairman थे That was Sir John Simon उन्हीं के नाम से इसको Simon Commission कहा गया और यहां पे India में इसका बहुत अपोस हुआ कुछ स्लोगन्स भी सामने आए Go Simon, Go Back वो इसलिए हुआ क्यूंकि ये जो Commission थी इसको बेजा गया था India में ताकि यहां के वो कुछ constitutional reforms लाए यहां के constitution में change लाए यहां के government में change लाए बट इसमें India के किसी भी member को include नहीं किया था इस वज़ा से यहां पे लोगों में बहुत गुस्ता था और उन्होंने इसको oppose भी किया था Okay Who was the first woman sovereign of Kashmir who ruled for nearly 15 years Kashmir में कौन सी आवरत पहली ऐसी आवरत थी जिसने 15 साल उन तक हकूमत की कश्मीर पर that was यशूवती रानी यशूमती यह जिसको हम जशूमती भी बोलता है जो रानी जशूमती थी वो wife थी king धामोदर की और जो धामोदर थे वो गोनन्दा भन के बेटे थे जो गोनन्दा है वो ऐसा पहला king है जिसको कलहना ने mention किया है history of कश्मीर में कलहना ने book एक लिखी है history लिखी है कश्मीर की राज दरंगनी उसमें जो पहला king उसने mention किया है that is गोनन्दा 1 उसी के बेटे थे दामोदर और उनकी wife थी question number 8 where is it mentioned that कश्मीर was originally a lake कहते हैं ये कहां पे लिखाया है या कहां पे mention है कि कश्मीर originally एक lake थी ये लिखा गया है नीला माता पुराना में नीला माता पुराना एक initial text है जो almost 6th to 8th century में लिखा गया था इसको कश्मीरा महत्मिया भी कहते है इसमें information है about कश्मीर की history, geography, religion, folklore इस सब के बारे में information है जो कलहना ने भी use किया है जब उसने history लिखी है तो one of sources है जो उसके sources है history के तो उन में से एक source नीला माता पुराना भी है okay so in which century Chinese traveler hyun sang visitor कश्मीर किस century में Chinese traveler जो है hyun sang वो कश्मीर आये थे okay the answer is 7th century 80 जो हूँ sang थे वो Chinese first traveler थे जो कश्मीर आये थे और वो यहां पे almost 2 साल तक रुखे okay जो उनके records है Chinese pilgrim के उसमें कश्मीर के बारे में हमें एक accurate description मिलता है उसमें कश्मीर के बारे में बहुत कुछ लिखा गया है so हमें एक fullest या most accurate description मिलता है कश्मीर के बारे में so coming to the last question of this session ताइमूर सेंड विच गिफ्ट तो सुल्तान सिकंदर जो बादशा ताइमूर थे उन्होंने सुल्तान सिकंदर को क्या गिफ्ट सेंड के थे the answer is उन्होंने elephant बेजे थे दो elephants उन्होंने उनको बेजे थे as a gift so thank you everyone इसका और इक पार अप्लोड होगा बहुत जल्द अप्लोड होगा आपके पास कोई details होगी sorry this is details होगी कोई queries होगी आपको कुछ और जानना होगा आप मेरी telegram channel at the rate of ask underscore arshi पे भी आ सकते हैं और daily quizzes के लिए आप हमारा official group con study का जिसकी link नीचे description में दी हुई है उसको join कर सकते हैं so thank you and bye